तो चलिए शुरू करते हैं। अब तक एलविश ने विहान को देखा, तुमने अभी सिर्फ कदम रखा है, जहां से तुम्हारी सोच खत्म होती है पिद्दी वहीं से मेरी सोच शुरू होती है। लेकिन एलविश एक चीज से विहान की हैरान था, लेकिन सीसीटीवी फुटेज में एक ही वक्त पर दोनों जगह पर मौजूद कैसे था मम। कहर के लगेज को भी चेक किया जा रहा था। ये देखकर कहर ने बहुत गुस्से से अपना गुस्से को कंट्रोल कर रखा था। मैनेजर ने कहर की तरफ देखा और बोला, मैं आप जब तक यहाँ से नहीं जा सकती जब तक हमारी जान पड़ताल पूरी नहीं हो जाती, आपको इसी होटल में रहना होगा। कहर ने गुस्से से कहा, व्हाट? एलविश के चेहरे पर जहरीली मुस्कान तैर गई। अब आगे। कहर गुस्से से बौखला गई थी। मैनेजर की बात सुनकर उसका मन किया था कि वह मैनेजर को खींचकर एक थप्पड़ लगा दे। वही एलविश कहर को इतना परेशान देखकर मन ही मन हंस रहा था। उसके चेहरे पर जहरीली मुस्कान थी और उसने खुद से कहा, ये तो बस शुरुआत है, अभी तो तुम्हें बहुत कुछ टॉलरेट करना है बीवी। कहर ने गुस्से से मैनेजर को देखा और बोली, तुम्हारा दिमाग खराब है, तुम बोल क्या रहे हो? मैं आज ही इस होटल से जा रही हूँ और तुम मुझे रोक नहीं सकते, गॉट it? जिस पर मैनेजर ने कहा, I am sorry, मैं तकलीफ के लिए माफी चाहता हूँ, लेकिन आपको हमारे साथ कॉपरेट करना होगा कि असली कल्प्रेट हमारे हाथ में जाएगा। मिस्टर एलविश लखनऊ के जाने माने बिजनेसमैन है और वह भी हमारे साथ कॉपरेट कर रहे हैं। उनका कीमती डायमंड खो गया है जो कोई छोटी चीज नहीं है और इस केस को पुलिस ही हैंडल करेगी सेक्रेटली, क्योंकि हम इस मामले को लोगों के बीच नहीं ला सकते। होटल के हर एक कमरे को चेक किया जा रहा है और सभी हमारे साथ कॉपरेट करने के लिए तैयार है और आपको भी हमारे से कॉपरेट करना होगा। आप इस होटल से जब तक नहीं जा सकती जब तक यह मामला अंडर कंट्रोल नहीं हो जाता और यह कैसे सॉल्व नहीं हो जाता, आप ये होटल छोड़कर नहीं जा सकते। मैनेजर की बात सुनकर कहर ने गुस्से से कहा, are you mad? मैं इस होटल में नहीं रहना चाहती, I am leaving the hotel right now. जिस पर मैनेजर ने कहा, सॉरी मैं, लेकिन अगर आप यहाँ से गई तो शक के घेरे में सबसे पहले आप ही आएंगी, इसलिए अच्छा होगा कि आप हमारे साथ कॉपरेट करें और जिनके अंदर यह केस है वह आप पर एक्शन भी ले सकते हैं। मैनेजर ने समीर की तरफ देखा और बोला, सर प्लीज आप इस मामले को गंभीरता से लें और हमारे साथ कॉपरेट करें। आप अपनी वाइफ को समझाएं कि मैटर कोई छोटा मोटा नहीं है, यह मामला थेफ्ट और रॉबरी का भी हो सकता है, कुछ कह नहीं सकते और आप लोग अगर बाहर गए तो शक के घेरे में सबसे पहले आप लोग आएंगे, आप लोगों को काफी सफर करना पड़ेगा, इसलिए प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है आप सबसे कि हमारे साथ कॉपरेट करें और यह सब आपकी सेफ्टी के लिए भी जरूरी है। मैनेजर ने अपनी बात पूरी की और समीर की तरफ उम्मीद से देखने लगा। तभी कहर ने गुस्से से दांत पीसते हुए कहा, यू। उसके बाद समीर ने कहर की तरफ देखा और बोला, कहर यह मामला कुछ दिनों में सॉल्व हो जाएगा, फिर हम यहाँ से चले जाएंगे। I think manager सही कह रहा है, हमें कॉपरेट करना चाहिए। कहर ने समीर की तरफ देखा और बोली, समीर। जिस पर समीर ने कहर के पास आते हुए उसे गले लगाया और बोला, क्लेम डाउन, इतना गुस्सा नहीं करते। कहर की आंखें नम हो गई। उसने एलविश की तरफ देखा, उसे कुछ गड़बड़ लग रही थी। आज ही वो इस होटल को छोड़कर जा रही थी और यह कांड भी आज ही होना था। इसके पीछे कहर को एक सोची समझी साजिश लग रही थी। एलविश की आंखें सर्द थी, लेकिन अंदर ही अंदर उसका गुस्से से खून खौल रहा था। वाइफ, एलविश ने अपने होंठ भींच लिए। तुमने जो गलती नहीं गुनाह किया था, धोखेबाजी, उसकी सजा तुम्हें जरूर मिलेगी। एलविश अग्निवंशी का असूल है, वह जिस शख्स के पीछे एक बार पड़ गया, जब तक इंसान बर्बाद नहीं हो जाता एलविश अग्निवंशी चैन की नींद नहीं लेता। वही विहान गुस्से से एलविश को टुकुर टुकुर घूर रहा था। उसका मन कर रहा था कि वह दोबारा बूढ़े अंकल के बाल नोच ले। ये बूढ़ा अंकल झूठ बोल रहा है। रात का वक्त, एलविश अपने फ्लैट में था और वह अभी शावर लेकर बाहर आया था। उसने बाथरोब पहना हुआ था। उसकी कटन नजर वाइन की बोतल कॉफी टेबल से उठा ली। जायद वहां पर पहले से ही बैठा था। वाइन की बोतल को उठाया और वाइन के गिलास में वाइन डालते हुए सातिराना ढंग से मुस्कुराने लगा। जायद ने एलविश की तरफ देखा और फिर वह भी जायद की तरह ही मुस्कुराने लगा। जायद ने कहा, ब्रा आगे क्या करने वाले हो तुम? जिस पर एलविश ने जायद को देखा और फिर तिरछा मुस्कुराते हुए बोला, ये तो बस शुरुआत है, आगे आगे देखो होता है क्या। जायद एलविश की आंखों में उसकी बीवी के लिए नफरत और बर्बाद करने का जुनून देख सकता था। जायद ने एलविश की तरफ देखा और बोला, वह डायमंड कहाँ है? एलविश ने जायद की तरफ देखा और फिर वाइन का शिप लेते हुए बोला, डायमंड चोरी हो गया है। जिस पर जायद ने एलविश को देखा और बोला, तेरे फ्लैट से कोई एक स्पून भी नहीं ले जा सकता और डायमंड तो दूर की बात है, किसी की इतनी औकात ही नहीं है कि तेरे फ्लैट के अंदर कदम रखे। जिस पर एलविश ने वाइन के गिलास को घूर कर देखा और बोला, औकात है एक शख्स की जो सिर्फ डेढ़ फुट का है, लेकिन इतना शातिर बच्चा। जायद ने क्यूरियसली एलविश की तरफ देखा और बोला, लेकिन वह बच्चा फ्लैट के अंदर आया कैसे? जिस पर एलविश ने जायद को देखा और घूरते हुए बोला, यही तो क्वेश्चन है कि वह अंदर आया कैसे और इतना ही नहीं, वह एक साथ जो दो दो जगह पर कैसे मौजूद हो सकता है। एलविश इस चीज पर काफी क्यूरियस था कि वह बच्चा आखिर उसके फ्लैट में दाखिल हुआ तो कैसे। वही जायद भी उस शैतान बच्चे की हिम्मत को सैल्यूट कर देता है कि उसने इस रक्षा के फ्लैट में इतनी निडरता से कदम रखा। वह बच्चा नहीं बॉम्ब है, लेकिन एक बच्चा दो जगह पर एक साथ कैसे मौजूद हो सकता है?
एलविश ने जब अपने फ्लैट की हालत देखी और विहान को सीसीटीवी फुटेज में देखा तो भौचका रह गया। इम्पॉसिबल, जो काम बड़े बड़े नहीं कर सकते वह डेढ़ फुट के बच्चे ने कर दिया। लेकिन एलविश के मन में उस समय एक खतरनाक आइडिया ने जन्म ले लिया था और उसने उसे सिचुएशन को भी अपने यूज में लिया अपना बिजनेस माइंड लगाकर। वही विहान और ईशान आहान तीनों अपने कमरे में बैठे थे। उन तीनों के कमरे में अभी इस वक्त कोई नहीं था और वह तीनों सकिल करके बैठे थे और एक दूसरे को तीनों घूर रहे थे और गहराई से कुछ सोच रहे थे। ये बूढ़ा अंकल, ईशान आहान और विहान तीनों अपने कमरे में बेड पर बैठे हुए थे और एक दूसरे को घूर रहे थे। उन तीनों ने आज बिल्कुल एक जैसे कपड़े पहन रखे थे और सेम कैप लगा रखी थी। अगर कोई उन तीनों को एक साथ देख ले तो डिफरेंस बताना मुश्किल था। विहान, ईशान और आहान को घूरते हुए कहा, तुम दोनों ने अपना काम सही से तो किया था ना? जिस पर ईशान और आहान ने विहान को घूरते हुए कहा, तुम्हें कोई शक है? विहान ने भौहें उठाते हुए बोला, फिर वह बूढ़ा अंकल क्या बोल रहा था, उनके फ्लैट से डायमंड गायब है। जिस पर ईशान ने कहा, वह बूढ़ा अंकल झूठ बोल रहा है। ईशान और आहन ने घूरते हुए विहान को देखा और बोले, तुम हम पर शक कर रहे हो? जिस पर विहान ने कहा, नहीं, मैं बस कंफर्म कर रहा था, I know कि तुम दोनों ऐसा कुछ नहीं कर सकते। जिस पर ईशान ने कहा, वह बूढ़ा अंकल झूठ बोल रहा है, धोखेबाज इंसान। विहान ने कहा, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि सच में उनका कोई डायमंड चोरी हो गया। जिस पर ईशान ने कहा, तुम कहना चाहते हो कि यह चोरी हमने किया? जिस पर विहान ने कहा, नो तुम नहीं, लेकिन कोई और हो सकता है, या सिचुएशन ये भी हो सकती है कि उन बूढ़े अंकल ने खुद अपना डायमंड गायब किया हो। जिस पर आहान ने कुछ सोचते हुए कहा, लेकिन वह ऐसा क्यों करेगा? विहान ने कहा, उन्हें अभी तक पता चल गया होगा कि उनके फ्लैट की जो हालात है उसके पीछे मैं हूँ। जिस पर आहान ने कहा, हाँ हो सकता है कि वह तुम्हें फंसाने की कोशिश कर रहा हो, ये डराने की। जिस पर ईशान बोला, इसमें फंसाने की क्या जरूरत है, वह चाहते तो मम्मा से बता देते हैं, मम्मा तुम्हारा बम्प लाल कर देती। जिस पर विहान झटके से ईशान को देखा और गुस्से से दांत पीसते हुए बोला, तुम दोनों का भी बम्प लाल होता। आहान ने घूरते हुए कहा, और खासकर इस विहान का। जिस पर विहान की आंखें छोटी छोटी हो गई। जिस पर ईशान ने कहा, पॉइंट, वह अंकल चाहता तो सीधे मम्मा को बता सकते थे। ईशान ने कहा, मुझे लगता है कि सच में उनका कोई डायमंड खो गया है। जिस पर विहान ने कहा, अगर ऐसा हुआ है और उन अंकल को पता है तो वह मम्मा को कभी भी बता सकता है और हमारी शिकायत कर सकते थे। जिस पर आहान ने कहा, लेकिन अगर उन्हें बताना होता तो वह बता ही देते। आखिर वह बूढ़े अंकल करना क्या चाहते हैं? उसने विहान को भी कुछ नहीं कहा। जिस पर विहान ने अपनी चिन पर हाथ रखा और कुछ गहराई से सोचते हुए बोला, मुझे लगता है उन बूढ़े अंकल का इसके पीछे कोई बड़ा मकसद है। मैंने उनके फेस पर क्रीपी स्माइल देखी थी और वह मम्मा को घर भी रहे थे।
जिस ईशान ने विहान को देखा और बोला, बूढ़े अंकल का इससे क्या मकसद हो सकता है? जिस पर अहान ने गहराई से सोते हुए कहा, उन बूढ़े अंकल ने एक तीर से दो निशाने लगाए हैं, उन्होंने हमारे कांड को अपने यूज में लिया है, सातिर अंकल हैं। जिस पर विहान ने कुछ सोचते हुए कहा, वह बूढ़ा अंकल यहाँ का बहुत बड़ा जाना माना बिजनेसमैन है और उसका नाम है एलविश, मैंने मैनेजर को ये बोलते हुए सुना था। जिस पर ईशान और अहान की भौहें तंग गई। जिस ईशान ने अपने आईपैड पर एलविश का नाम सर्च किया, गूगल पर एलविश की हिस्ट्री से लेकर प्रेजेंट तक की सारी इंफॉर्मेशन आ गई। विहान, ईशान और आहन तीनों एलविश की इंफॉर्मेशन देख रहे थे, जिससे उन्हें पता चला कि एलविश का पूरा नाम एलविश इग्निवंशी है, इंटरनेशनल जाना माना बिजनेसमैन है। ईशान, आहन, विहान की आंखें छोटी छोटी हो गई। उसके बाद तीनों भाई एक दूसरे को घूरने लगे, फिर तीनों आगे एलविस की डिटेल्स को देखने लगे, जिससे उन्हें पता चला कि एलविश ऑलरेडी मैरिड है, लेकिन उनकी वाइफ की की डेथ हो चुकी है। वही कहर अपने कमरे इधर उधर टहल रही थी, उसके चेहरे पर हल्की परेशानी नजर आ रही थी। अब वह अपनी फैसले पर पछता रही थी कि वह अपने तीनों बेटों को यहाँ लेकर क्यों आई। वह अकेले तो सरवाइव कर लेगी, लेकिन अपने बेटों को खुद के साथ सरवाइव करते हुए नहीं देख सकती। कहर की आंखें नम हो गई, उसे कुछ भी हो जाए वह बर्दाश्त कर लेगी, लेकिन अपने बेटों पर एक खरोच तक उसे नहीं बर्दाश्त होगी। कर एलविश की आंखों में अपने लिए नफरत देख सकती थी और उसकी जहरीले मुस्कान से साफ जाहिर हो रहा था कि इसके पीछे एक बड़ी साजिश है। फाइव साल पहले जो कुछ भी हुआ था आज तक मैं भूल ही नहीं हूँ, मेरे अंदर वह जख्म नासूर बनकर पल रहा है। आखिर तुम चाहते क्या हो? पहले ही तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी, तुम्हारे दिए धोखे को मैं आज तक नहीं भूली। तुम्हारे दिए धोखे ने मेरी जिंदगी बदल कर रख दी, मेरी हंसती खेलती जिंदगी में आग लगा दी। I hate you Elvish Agnivanshi, बेहद नफरत है तुमसे, तुम्हारी शक्ल तक बर्दाश्त करना नहीं मंजूर मुझे, और मेरे बेटों पर तुम्हारा साया भी नहीं पड़ेगा। वही ईशान और अहान दोनों मिलकर विहान को घूर रहे थे। उसके बाद ईशान ने विहान का लेफ्ट कान पकड़ा और अहान ने उसका राइट कान पकड़ा और दोनों ने खींचते हुए कहा, तुम कांड करके आओ, उसके बाद हम दोनों भी तुम्हारे पीछे मम्मा से मार खाए। जिस पर विहान ने तिरछी नजरों से अपने दोनों भाइयों की तरफ देखा और बोला, मैं तुम दोनों का छोटा भाई हूँ, अगर कोई मुझे परेशान करता है तो तुम दोनों का फर्ज बनता है कि मुझे उस शख्स से बचाओ। जिस पर ईशान और आहान ने विहान का कान जोर से खींचा और फिर बोले, इसलिए तो हमने वह सब किया, क्या तुम लड़ाई करे बिना नहीं रह सकते? जरूरी है दूसरों से पंगा लेना। अगर मम्मा को पता चला ना तो हम तीनों का बम लाल कर देंगी।
उसके बाद तीनों इमेजिन करने लगी कि उनकी मम्मा उनका बम लाल कर रही है और वह तीनों रो रहे हैं। तीनों ने अपना सिर झटक और एक दूसरे को देखकर घूरने लगे। तुम लोग कितना टोंट मारते हो तुझे, तुम लोग कितना डोंट मारते हो मुझे, विवान ने मुंह बनाते हुए बोला। जिस पर ईशान और अहान की आंखें छोटी छोटी हो गई और दोनों गुस्से से बोले, तुम कांड करके आओ और उसके बाद उसकी भरपाई हमें करनी पड़ती है। अगर मम्मा को पता चल गया कि तुम्हारे साथ साथ हम भी इसमें मिले हुए ना, तो तुमसे ज्यादा हमारी खटिया खड़ी हो जाएगी, तुमसे ज्यादा मार हमें पड़ेगी और डांट भी। मम्मा तो कहेंगे कि तुम छोटे हो हम बड़े हैं तो हमें तुम्हें समझना चाहिए था, मम्मा हम पर ही बरस पड़ेंगे और तुम तो चूहे की तरह पतली गली से निकल जाओगे। जिस पर विहान ने मुंह फुला कहा, मुझे आज पता चल गया कि तुम दोनों मेरे भाई नहीं हो। ईशान आहन के फेस पर गुस्सा आ गया। ईशान ने अहान का कान जोर से पकड़ा और खींचते हुए बोला, क्या कहा तुमने? जिस पर विहान ने कराहते हुए बोली, आह मम्मा भाई सॉरी, मैं तो बस मजाक कर रहा था। जिस पर आहन ने विवान का दूसरा कान जोर से खींचते हुए कहा, अगर तुम्हारी वजह से हमारे बम लाल हुए तो हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं विहान। तभी विहान ने अपने दोनों भाइयों को तिरछी नजरों से घूरते हुए कहा, इसका मतलब तुम दोनों डर गए उन बूढ़े अंकल का खौफ तुम दोनों के अंदर बैठ गया है डरपोक। जिस पर ईशान और विहान दोनों की भौहें ऊपर हो गई और उन दोनों ने विहान को घूरते हुए कहा, हम किसी से नहीं डरते। अहान और विहान ने निडर होकर कहा। वही डोर पर समीर खड़ा था जो कहर को इतना परेशान देख चिंता में आ गया था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि कहर इतना ज्यादा परेशान क्यों हो रही थी। अगर वह कुछ दिन होटल में रुक ही जाएंगी तो क्या ही हो जाएगा। समीर जानता था कि कहर में इस शहर में नहीं रुकना चाहती, लेकिन जब वह यहाँ आ ही गए थे तो वह इस होटल में क्यों नहीं रुकना चाहती थी। समीर ने कहर को देखा और फिर बोला, कहर। कहर ने समीर की तरफ देखा और फिर जल्दी से समीर के पास आ गई और बोली, समीर कुछ करो, हमें यहाँ नहीं रुकना, मैं अपने बच्चों को नहीं रख सकती। जिस पर समीर की आईब्रो ऊपर की तरफ हो गई और उसने कहर को देखते हुए बोला, वाई कहर, यहाँ पर सारी फैसिलिटीज है और बिलीव मी ईशान, आहन और विहान को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और मैं खुद उनका ध्यान रखूंगा, तुम क्यों इतनी टेंशन ले रही हो? आखिर बात क्या है? मुझे कुछ और लग रहा है जो तुम मुझसे छुपा रही हो। कहर ने समीर की तरफ देखा और फिर धीरे से बोली, मुझे यहाँ नहीं रुकना, तुम समझ नहीं रहे हो कि मेरे बच्चों को यहाँ रहना सेफ नहीं है और खासकर इस होटल में रहना, मैं अपने बच्चों को नहीं खो सकती। कहर की बातें समीर के सर के ऊपर से निकल गई। समीर ने कहर को देखा और बोला, आखिर तुम कहना क्या चाहती हो? कौन है जो यहाँ पर ईशान, आहन और विहान को नुकसान पहुँचाना चाहता है? तुमने नहीं खो सकती मतलब क्या तुम्हारा? कहर ने कुछ नहीं कहा। कहर की आंखों में उसे अपने बच्चों के लिए डर दिखाई दे रहा था। समीर ने कहर को देखा और फिर उसके सिर पर हाथ फेरते हुए बोला, रिलैक्स, क्लेम डाउन, तुम बहुत ज्यादा सोच रही हो, तुम्हें एक अच्छी नींद की जरूरत है, उसके बाद हम बात करेंगे जब तुम्हारा मूड सही हो जाएगा। कहर ने अपना सिर हाँ में हिला दिया। वही एलविश अपने फ्लैट से बाहर का नजारा देख रहा था। इस वक्त उसके चेहरे पर जीतने वाली मुस्कान थी। यह तो बस अभी शुरुआत है बीबी, अभी तो तुम्हारे दिन शुरू हुए हैं, तुम्हारा एक दिन खाली नहीं जाएगा जब तुम रहोगी नहीं, और मैं वादा करता हूँ कि तुम्हें तकलीफ देने में मैं कोई कमी नहीं रखूंगा। तुम्हें बहुत शौक था ना अपने आशिक के साथ भागने का, मैं वादा करता हूँ कि तुम्हारे आशिक की साथ ही तुम्हारी जिंदगी में जहन्नम बना दूंगा, तुम्हारी छोटी सी फैमिली को मैं बर्बाद कर दूंगा। बहुत शौक है तुम्हारे आशिक को किसी और की बीवी भगाने का, तुम्हारे जितना हकदार वह भी है, उसे भी सब कुछ मिलेगा और तुम दोनों एक दिन मेरे पैरों पर गिरकर मुझसे माफी मांगोगे। एलविश की आंखों के सामने फाइव साल पहले का मंजर गोंद गया जब उसने पहली बार कहर को अपने बेड पर देखा था। एलविश ने गुस्से से वाइन की बोतल को जमीन पर फेंक दिया और चिल्लाते हुए बोला, बीवी वेट एंड वॉच, काउंटिंग करना शुरू कर दो, जल्दी ही तुम्हें तुम्हारी गलती की नहीं गुनाह की सजा मिलेगी। कहर अपने बेटों को कमरे में आ गई और उसने देखा कि उसके तीनों बेटे बेड पर फेल कर सो रहे थे। उन्हें देखकर कहर के अपने चेहरे पर ऑटोमेटिकली स्माइल आ गई और उसकी आंखों में सुकून उतर आया। वह भले कितनी तकलीफ में क्यों ना हो, लेकिन अपने बेटे का चेहरा देखते ही उसे सुकून मिल जाता था। कहर बेड के पास आकर खड़ी हो गई और अपने तीनों शैतान बेटों को देखने लगी। उसके बाद कहर ने तीनों को ठीक से बेड पर सुलाया। इस बस इस बीच कहर ने अपनी एक आंख खोलकर अपनी मम्मा को देखा और फिर वापस बंद कर लिया। असल में तीनों सोए नहीं थे, वह तीनों प्लानिंग कर रहे थे और कहर की आहट महसूस करते ही तीनों ने जल्दी जल्दी जैसे पोजीशन में थे वैसे सोने का नाटक करने लगे। अगर उनकी मम्मा ने जगा हुआ देख लिया तो उनका बम लाल कर देगी और उन्हें खूब डांट पड़ेगी कि वह अभी तक जाग क्यों रहे हैं। कहर ने अपने तीनों बेटों को घूरते हुए हाँ, तुम तीनों अभी तक जाग रहे हो। जिस पर ईशान, आहन, विहान तीनों ही घबरा गए और वह तीनों खर्राटे मारने लगे, जिससे कहर को लगे कि वह तीनों सच में सो रहे हैं। कहर की भौहें तन गई, कहर हंसी छूट गई। ईशान, आहन, विहान तीनों और जोर से खर्राटे मारने लगे। कहर अपने बेटों की चलाकी देख रही थी जो अपनी मम्मा से चलाकी करने की कोशिश कर रहे थे। कहर ने अपने तीनों बेटों को घूरते हुए कहा, अच्छा तो अब तुम तीनों अपनी मम्मा से चलाकी करोगे। कहर ने जानबूझकर अपने कदमों को चलाना शुरू कर दिया ताकि उसके बच्चों को लगे कि उनकी मम्मा जा चुकी हैं। ईशान, आहन, विहान को जब कहर के कदमों की आवाज सुनाई दी तो उन्हें लगा कि उनकी मम्मा को उन पर शक नहीं हुआ और उन तीनों के होठों पर लिटिल डेविल स्माइल आ गई और वह तीनों ने अपनी आंखें झटके से खोली और दरवाजे की तरफ देखा, लेकिन वह तीनों दंग रह गए जब उनकी मम्मा उनके बेड के पास ही खड़ी थी और उन दिनों का मुंह खुला का खुला रह गया। कहर अपने तीनों शैतान बच्चों को घूर रही थी। ईशान, आहन, विहान जहां बैठे थे वहीं के बैठी के बैठे रह गए। वह डर गए थे कि अब उनकी मम्मा उनके साथ क्या करेगी। वह तीनों एक दूसरे को तिरछी नजर से देखने लगे। उसके बाद वह तीनों सोकर उठने का नाटक करने लगे। अपने मुंह पर छोटे छोटे हाथों से उदास लेते हुए बोले, मम्मा क्या सुबह हो गई? जिस पर कहर हैरान हो गई और उसने अपने बेटे को हैरानी से देखा। ये तीनों अभी भी उसे स्मार्टनेस दिखा रहे थे। उसके बेटे कितनी ज्यादा शैतान और बदमाश हो गए थे। जिस पर कहर ने गुस्से से ईशान और अहान का कान पकड़ लिया और खींचते हुए बोली, मम्मा से चलाकी करोगे तुम तीनों। वही विहान ने तिरछी नजरों से अपने भाइयों की तरफ देखा। शुक्र है उसकी मम्मा के तीन हाथ नहीं थे, वरना तीसरे हाथ से वह उसके कान को मोड़ते हुए लटका देती। कहर ने विहान की तरफ देखा और डांटते हुए बोली, और तुम मम्मा को बुद्धू बनाओगे। जिस पर विहान डर गया, क्या उसकी मम्मा को उसकी करतूतें पता चल गई। विहान के माथे पर पसीने की बंदी आ गई और ईशान और आहान भी डर गए। विहान ने रोते हुए कहा, मम्मा सॉरी। ईशान और आहन के आंखों में भी आंसू आ गए। कहर ने अपने तीनों बेटों को डांटे हुए कहा, तुम तीनों अब इतने बड़े हो गए, मम्मा के साथ चलाकी करोगे। तुम्हें क्या लगता है मम्मा को पता नहीं चलेगा? जिस पर तीनों ने अपना सिर नीचे कर लिया और बोले, सॉरी मम्मा, दोबारा हम कभी ऐसा नहीं करेंगे। जिस पर कहर ने अपने तीनों बेटे को घूरते हुए बोली, अगर दोबारा ऐसा कुछ किया तो मार पड़ेगी, उल्टा लटका दूंगी पूरा एक दिन, no iPad and no phone. ये सुनकर ईशान, अहान, विहान डर गए और फिर उन्होंने बड़ी आंखों से कहर की तरफ देखा और उनकी आंखों में मोटे मोटे आंसू टपकने लगे। कहर ने अपने तीनों बच्चों को देखा और ईशान आहन का कान छोड़ दिया। ईशान और आहन ने तिरछी नजरों से विहान को दिखा और बोले, मम्मा ये सब इसकी वजह से हुआ, ये हमें सोने नहीं दे रहा था। जिस पर कहर ने विहान को घूरा और बोली, मैं भी देख रही हूँ आजकल विहान बहुत ज्यादा शैतान हो गया है, बहुत जिद करने लगा। विहान ने तिरछी नजरों से अपने दोनों भाइयों की तरफ देखा जो सब कुछ उस पर डाल रहे थे। अगर ऐसे भाइयों तो दुश्मनों की क्या जरूरत। जिस पर विहान ने अपना सिर नीचे कर लिया और अपनी नन्ही नन्ही उंगलियों से गद्दे में धसाते हुए गुदगुदा कर बोला, मम्मा मुझसे प्यार नहीं करती, अब मम्मा मुझे रोज डांटती हैं। कहर ने गुस्से से कहा, अपना ये drama बंद करो। जिस पर विहान का मुंह रोने जैसा बन आया और उसकी आंखों से मोटे मोटे आंसू लुढ़क कर उसके गाल पर आ गए। ये देखकर कहर ने विहान को उठा लिया और बोली, अब तुम रो क्यों रहे हो? विहान ने रोते हुए कहा, इतना डांटा मुझे, इन दोनों को नहीं डांटती। कहर ने कहा, क्योंकि तुम शैतानियां करते हो, मुझे अब आप बिल्कुल भी प्यार नहीं करते, अब आप सारा प्यार ईशान और आहन को करते हो, हमेशा मुझे डांटे रहते हो। आपने मुझे परसों भी डांटा, कल भी डांटा और आज भी डांट रहे हो, कल प्यार भी किया। कहर ने विहान के आंसू पोंछते हुए कहा।
विहान ने मुंह बनाकर रोते हुए कहा, सिर्फ इतू सा प्यार, और फिर अपने हाथों को फैलाते हुए कहा, और इतना सारा डांटा। कहर ने घूरते हुए बोली, तुम्हारी शैतानियां भी इतनी सारी होती है, डांट भी उतनी ही पिनेगी। विहान ने शिकायत करते हुए बोला, आप इन दोनों को तो इतना नहीं डांटती जितना मुझे डरती हो, इसका मतलब तो यही हुआ ना कि अपन इन दोनों से ज्यादा प्यार करती हो। जिस पर कहर ने विहान के गालों पर चूमते हुए बोली, अब इतनी शैतानी करोगी तो दांत तो पड़ेगी ना। और तुम्हें किसने कहा कि मम्मा तुमसे प्यार नहीं करती? विहान ने भरी आंखों से कहर को देखा और बोला, अब आप बिल्कुल भी मुझे प्यार नहीं करती। कहर की भौहें तन गई और उसने विहान को घूरते हुए पूछा, ऐसा तुम्हें किसने कहा? विहान ने डरते हुए अपनी छोटी सी फिंगर से ईशान और अहान की तरफ इशारा कर दिया। ये देखकर ईशान और विहान दोनों हैरान हो गए और उछाल कर दूर हो गए। यह मम्मा से आज हमें पिटवा कर रहेगा। वही विहान के फेस पर लिटिल डेविल स्माइल आ गई। तुम दोनों खुद को बहुत समझते हो ना, मुझसे पंगा बहुत भारी पड़ेगा बिग ब्रो। विहान ने गुस्से से ईशान और आहन को देखा और बोली, तुम दोनों विहान को ऐसा बोलते हो? जिस पर दोनों अपने सिर जल्दी से ना में हिलाने लगे। वही विहान ने मोटे मोटे आंसू बहते हुए कहर की तरफ देखा। कहर ने गुस्से से ईशान और विहान को देखा और बोली, अब तुम दोनों की खैर नहीं, तुम दोनों भी कुछ कम शैतानियां नहीं करते। जिस ईशान और विहान दोनों हैरान हो गए और उन्होंने जल्दी से कहा, मम्मा ये झूठ बोल रहे हैं। जिस पर विहान ने मासूम सा फेस बना लिया और फिर टुकुर टुकुर कहर को देखने लगा। कहर ईशान और आहन को डांटना लगी। विहान हमेशा अपने छोटे होने का फायदा उठाता था। ईशान और आहन अपनी मम्मा की डांट भी के साथ साथ तिरछी नजरों से विहान को देख रहे थे जो उनको जीभ चढ़ा रहा था। तुम्हारा तो हम कचुम्बर बनाएंगे, देखते जाओ तुम। दोनों की आंखों में बदले की आग जल रही थी। वही दरवाजे पर खड़ा समीर भी यह सब देख रहा था और मुस्कुरा रहा था। ये तीनों सिर्फ अपनी मम्मा से ही डरते हैं क्योंकि समीर से तो वह तीनों बिल्कुल भी नहीं डरते थे। अगली सुबह कहर अपना बिजनेस सूट पहनकर तैयार थी, वही समीर भी अपना बिजनेस सूट पहनकर तैयार था क्योंकि आज वह दोनों एक मीटिंग के लिए जाने वाले थे। वहीं कहर के तीनों बच्चे भी बाथ लेकर तैयार हो गए थे और उनके देखभाल करने के लिए नीना और भीना दोनों आ गई थी। और आज कहर ने अपने तीनों बच्चों से प्रॉमिस किया था जब वह वापस आएगी तो उन तीनों को लखनऊ घुमाने लेकर जाएगी। थोड़ी देर में कहर ने अपने बच्चों को प्यार किया और अपनी मीटिंग के लिए निकल गई। मैं थोड़ी देर बाद कहर की कार आकर एक बड़ी सी बिल्डिंग के सामने रुकी। कहर और समीर दोनों बाहर आए। कहर और समीर अंदर गए और उन्होंने रिसेप्शन को अपना कार्ड दिया। उसके बाद रिसेप्शनिस्ट उन्हें फ्लोर नंबर बताया। कहर ने उन्हें thanks कहा और उसके बाद वह दोनों लिफ्ट से फ्लोर नंबर फिफ्टीन पर पहुंच गए जहां पर मीटिंग होने वाली थी। कहर एक प्रोफेशनल की और समीर भी एक प्रोफेशनल बिजनेसमैन था। दोनों ने मीटिंग रूम में कदम रखा और उसके बाद मीटिंग रूम में मौजूद लोगों से मिले और उन्हें हेलो करने लगे। मीटिंग अभी स्टार्ट नहीं हुई थी। जब तक मीटिंग के सारे मेंबर्स नहीं आ जाते मीटिंग स्टार्ट नहीं होती और अभी एक मेंबर मीटिंग में आना बाकी था और सभी इस शख्स का वेट कर रहे थे। यह मीटिंग मिस्टर सक्सेना डोंगल सिटी के सैमुअल प्रोजेक्ट के लिए थी और कहर को किसी भी कीमत पर ये प्रोजेक्ट चाहिए था। अगर यह प्रोजेक्ट कंपनी को मिल जाता है उनके लिए काफी ज्यादा प्रॉफिट होगा। वहीं कहर को एक कॉन्ट्रैक्ट मिला था, वेडिंग कॉन्ट्रैक्ट। कहर की कंपनी वेडिंग फंक्शन को ऑर्गेनाइज करती थी। वहीं कहर को अपनी कंपनी से मेल आया था कि किसी बड़े शख्स ने उनकी कंपनी को ऑफर दिया है और वह हमारी कंपनी से स्पेशल अपनी बहन की शादी का फंक्शन अरेंज करवाना चाहते हैं एवं इंगेजमेंट पार्टी हल्दी मेहंदी का फंक्शन उनके वह चाहते हैं कि रॉयल डायमंड कंपनी ही करें। कहर ने अभी इस प्रोजेक्ट के लिए हाँ नहीं बोला था क्योंकि वह प्रोजेक्ट के बारे में सोच रही थी। एक बार वो उस शख्स से पर्सनली मिलना चाहती थी, लेकिन उसे ये भी पता चला था कि वह शख्स ऑस्ट्रेलिया में रहता है और वह इंडिया फाइव साल बाद वापस आ रहा है। इस वजह से वह अपनी बहन की शादी का कॉन्ट्रैक्ट उन्हें देना चाहता है क्योंकि रॉयल्स डायमंड इन फाइव सालों में काफी फेमस हो गया था और royal diamond head office Bengaluru में था, लेकिन इसकी ब्रांच हर फेमस शहर में मौजूद थी। रॉयल डायमंड वेडिंग ऑर्गेनाइज करने का जिम्मा उठता था। कहर अपने ख्यालों में ही खोए हुए थे कि कभी किसी की दस्तक मीटिंग रूम में हुई, सब खड़े हो गए, लेकिन कहर खड़ी नहीं हुई थी क्योंकि वह तो अपने ही ख्यालों में खोई हुई थी। वह शख्स मीटिंग रूम में मौजूद हर शख्स को देखा और फिर तेज आवाज में बोला, शायद कोई यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है। मीटिंग हॉल में मौजूद लोग कहर की तरफ देखने लगे। तभी समीर ने कहर को आवाज दी। कहर चौंक कर अपने होश में आ गई और जल्दी से हड़बड़ा कर खड़ी हो गई। उसने अपना सिर उठाकर सामने देखा तो दंग रह गई। उसके सामने वह शख्स खड़ा था जिससे वह कभी नहीं देखना चाहती। एलविश ने कहर की तरफ तीखी नजरों से देखा और फिर सबकी तरफ देखते हुए बोला, जो शख्स मीटिंग रूम में प्रेजेंट नहीं है वह यहाँ से जा सकता है क्योंकि यहाँ पर वर्क एथिक्स की जरूरत होती है, एब्सेंट माइंड लोगों की यहाँ जरूरत नहीं। कहर ने गुस्से एलविश की तरफ देखा। वह जानती थी कि एलविश ने ये शब्द उसके लिए कहा था। समीर हैरान था। वह लोग जहाँ भी जा रहे थे आजकल ये शख्स उनके आसपास की भटक रहा था। ये कोई इत्तेफाक था या फिर कुछ और। कहर ने अपनी सर्द निगाहों से एलविश को देखा और अपने प्रोफेशनल टोन में बोली, अगर मिस्टर अग्निवंशी को मेरे यहाँ तक होने से प्रॉब्लम है तो मैं मीटिंग रूम से बाहर चली जाती हूँ, आप लोगों को मेरी वजह से कोई तकलीफ नहीं होगी। कहर का इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड बोल देना एलविश के ईगो को हट कर गया था। उसने बिल्कुल उम्मीद नहीं की थी कि कहर सीधा उसके मुंह पर ही उसे जवाब देगी। मीटिंग रूम का माहौल गर्म होते हुए देखकर मिस्टर सक्सेना डोंगल ने एलविश की तरफ देखते हुए बोले, मिस्टर अग्निवंशी आप फिक्र ना करिए, मिस कहर मीटिंग रूम में प्रेजेंट रहेंगे। जिस पर कहर ने मिस्टर डोंगल को देखते हुए कहा, यस मिस्टर सक्सेना डोंगल। एलविश ने अपने होंठ भींच लिया। वह कहर को नीचे दिखाना चाहता था, लेकिन कहर के मुंह तोड़ जवाब ने उसे जवाब दे दिया था। एलविश अगर अपनी चेयर पर बैठ गया और उसके साथ ज्यादा आया था वह भी बगल वाली शहर पर बैठ गया। कहर को बहुत गुस्सा आ रहा था, ये शख्स यहाँ क्या कर रहा है। उसने यहाँ पर एलविश की उम्मीद नहीं की थी। अगर उसे पता होता तो वह यहाँ खुद ही नहीं आती। उसे बार बार इस शख्स का चेहरा देखना पड़ता है। मीटिंग शुरू हो गई थी। एक के बाद एक सभी अपनी प्रेजेंटेशन शो कर रहे थे और प्रोजेक्ट से रिलेटेड डिस्कशन कर रहे थे। वही एलविश की नज़र कहर पर थी। कहर का पूरा फोकस इस वक्त प्रेजेंटेशन पर था। दूसरे ही पल एलविश की नज़र कहर के साथ बैठे समीर पर गई। ये देखकर एक बार फिर उसका खून कौल उठा। उसे रह रहकर यह बात चुभती थी कि उसकी बीवी ने उसे इस शख्स के लिए छोड़ा था और इस शख्स ने एलविश अग्निवंशी की बीवी पर हाथ डाला था। वही जायद भी यह चीज नोटिस कर रहा था कि एलविश का ध्यान मीटिंग में नहीं था, बल्कि उसका पूरा ध्यान स्टार्टिंग से सिर्फ कहर पर था। जायद सोच में पड़ गया। एक तरफ तो यह इंसान अपनी एक्स वाइफ बीवी को बर्बाद करना चाहता है और वहीं दूसरी तरफ उससे नजरें भी नहीं हटा रहा। आखिर उसके मन में चल कर रहा है। जायद सोच में पड़ गया। यह मामला जितना सिंपल दिखता है उतना है नहीं, कुछ ऐसा गहरा रिश्ता जरूर है इनके बीच, क्योंकि एलविश के ऊपर जितना गहरा असर कहर ने छोड़ा था उतना आज से पहले किसी औरत ने नहीं। फाइव साल बीत गए थे और वह अभी तक उभर नहीं पाया था, बल्कि वह इस जलन और धोखे की आग में जल रहा था। समीर ने कहर की तरफ देखा और बोला, कहर। कहर ने मुस्कुराते हुए समीर की तरफ देखा, हम समीर। समीर ने पानी की तरह इशारा किया और कहर के फेस की तरफ देते हुए बोला, तुम्हें कितना पसीना आ रहा है। जिस पर कहर ने समीर को देखा और हल्का मुस्कुराते हुए बोली, thank you, बस थोड़ी थकान महसूस हो रही है। समीर ने कहा, तुम्हारी तबीयत तो नहीं खराब, क्योंकि एसी चलने के बावजूद कहर को पसीना आ रहा था। कहर ने धीरे से कहा, कुछ खास नहीं, बस मुझे प्यास लगी है। जिस पर समीर ने उसे पानी दिया और बोला, टेक it. Sameer भी नोटिस कर था जब से यह एलविश अग्निवंशी आया था, जब से कहर इनकंफर्टेबल हो गई थी। समीर ने कहर के हाथ पर अपना हाथ रखा और उसे कंफर्ट किया। कहर ने समीर की तरफ देखकर हल्का सा मुस्कुरा दी और अपना सर धीरे से हिलाकर thank you बोला, I am okay. वही एलविश की नजरें तो कब से कहर पड़ी थी और टेबल के नीचे उसकी मुट्ठियां कस गई थी। उसके कानों में थकान शब्द जैसे चुभ रहा था। कोई उसकी आंखों के सामने ही उसकी बीवी को हाथ लगाएगा तो उसे कैसा महसूस होगा। एलविश इस वक्त गुस्से से उबल रहा था। उसके साथ बैठे जायद को यह नजर भी आ रहा था क्योंकि जब एलविश गुस्से में होता था या बेचैन होता था तो वह अपने हाथ की फिंगर की रिंग को घूमने लगता था। मीटिंग एंड हो चुकी थी। वहीं कुछ देर मिस्टर सक्सेना डोंगल ने एलविश के साथ डिस्कस किया कि उन्हें ये प्रोजेक्ट किस कंपनी के साथ साइन करना है। उसके बाद मिस्टर सक्सेना डोंगल ने सबकी तरफ देखते हुए कहा, आप सबकी परफॉर्मेंस लाजवाब थी, इसलिए हमें डिसाइड करने के लिए थोड़ा और वक्त चाहिए। हम आपको वन वीक के अंदर डिसाइड कर कर बता देंगे। हम इसका डिसीजन यूं ही नहीं लेना चाहते क्योंकि यह प्रोजेक्ट बहुत बड़ा है। जिस पर बाकी सब ने हामी भर दी। मिस्टर सक्सेना डोंगल ने सबकी तरफ देखकर कहा, आप लोगों ने अपना कीमती समय हमें दिया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद है कि आपके साथ काम करने का आगे भी मौका मिलेगा। सब कलेप करने लगे और आकर मिस्टर सक्सेना डोंगल से मिलने लगे। क्ष कहर और समीर भी आकर मिस्टर सक्सेना डोंगल से मिले। उसके बाद कहर और समीर भी मीटिंग रूम से बाहर चले गए। वहीं एलविश के तीखी नजरे पर ही बनी हुई थी। वहीं बाहर जाकर कहर ने समीर की तरफ देखा और बोली, मेरी वजह से तुम्हारा भी नुकसान हो रहा है, तुम चाहो तो वापस बेंगलुरु जा सकते हो, मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से तुम्हें भी स्ट्रगल करना पड़े। समीरा ने कहर को घूरते हुए कहा, मैंने तुम्हें कहा कि मुझे प्रॉब्लम है, मुझे नुकसान हो रहा है, मैथिली वहाँ सब संभाल लेगी। कहर ने जल्दी से कहा, मेरा वह मतलब नहीं था क्योंकि यहाँ पर हमें काफी दिन लग सकता है और अभी मुझे डॉक्टर थॉमस कन्वेंस करना है। समीर ने कहा, तुम अकेले टैकल नहीं कर सकती। जिस पर कहर ने भौहें उठाते हुए बोली, तुम मुझे अंडरस्टिमेट कर रहे हो समीर भारद्वाज। जिस पर समीर ने हल्की स्माइल के साथ कहा, बेबी इतना गुस्सा क्यों कर रही हो, मैंने तुम्हें अंडरस्टिमेट कहाँ किया। जिस पर कहर ने अपना सिर घूमकर समीर को घूरा और बोली, मेरे साथ फ्लर्ट कर रहे हो समीर भारद्वाज, आए हो चलकर दो पैरों पर लेकिन जाओगे सिर्फ एक पैरों पर। कहर ने समीर को वार्निंग देते हुए कहा। समीर के फेस पर स्माइल आ गई और उसने कहर को देखा और बोला, तुम अपने बच्चों के डड्डा की टांग तोड़ोगी, मेरे बेटे तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। कहर की भौहें तन गई। जिस पर कहर ने समीर को घूरा और बोली, हम तुम अच्छे से जानते हो कि मुझे नहीं पसंद फ्लर्ट। जिस पर समीर ने कहा, ओके ओके बाबा सॉरी। समीर ने कहर को देखा और बोला, आज ईशान आहन और विहान के साथ तुमने प्रॉमिस किया कि उन्हें घुमाने लेकर जाओगी। कहर मुस्कुराते हुए बोली, अभी डिसाइड कर रही हूँ। तभी कहर का फोन रिंग करने लगा। कहर ने अपना फोन देखा तो उसके बच्चों का कॉल था। उस पर उसके तीनों बच्चों की इसकी पिक लगी हुई थी जब वह दोनों तीनों आठ महीने के थे और एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए थे। कहर ने कॉल पिक किया तो दूसरी तरफ से ईशान ने कहा, मम्मा आप कहाँ हो, we are waiting for you. जिस पर कहर ने मुस्कुराते हुए कहा, हम बस अभी आ रहे हैं, तुम लोग रेडी हो जाओ। जिस पर अहान बोला, मम्मा हम तो कब से रेडी हैं, हम लोगों ने तो स्नैक्स भी पैक कर लिया है और तो और मैंने अपना आईपैड भी रख लिया है। जिस पर कहर के फेस पर मुस्कुराहट आ गई। उसके बच्चे उससे भी दो कदम आगे थे, इसमें कोई शक नहीं था कि कहर के तीनों बच्चे बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट थे। तभी विहान भी बोला, मम्मा लव you, मैं कब से आपका वेट कर रहा हूँ, मैंने अपना कैमरा भी ले लिया है, हम वहाँ पर अच्छी अच्छी फोटोज क्लिक करेंगे। ये सुनकर कहर को हंसी आ गई और वहीं दूसरी तरफ समीर भी मुस्कुराने लगा। ये तीनों उनकी उम्मीद से ज्यादा तेज थे। कहर ने कहा, ओके गुड बच्चा, तुम तीनों बस हमारा वेट करो, हम जल्दी आ रहे हैं। वही कहर से पांच कदम की दूरी पर एलविश जायद भी आ रहे थे और उनके कानों में भी कहर के हंसने की आवाज गई थी और फोन पर वह जिससे बात कर रही थी उनके भी फोन पर वह किससे बात करी थी इसका अंदाजा उन्हें नहीं था। एलविश को कहर की खुशी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। वह देख सकता था कि कहर अपनी फैमिली के साथ कितनी खुश थी, लेकिन तुम्हारी इन खुशियों में आग मैं लगाऊंगा कहर। कहर और समीर लिफ्ट में चले गए, वहीं उनके पीछे एलविश जायद भी लिफ्ट के अंदर आने लगे। कहर की नजर जैसे ही एलविश पर गई उसने अपनी नजरें फेर ली और यह चीज एलविश ने भी नोटिस कर ली दी। कहर बीच में खड़ी थी, एलविश उसके बगल में खड़ा था और समीर उसके राइट साइड में खड़ा था। कहर ने अपने और एलविश के बीच में काफी दूरी बना रखी थी और समीर से थोड़ा सा और क्लोज हो गई थी। एलविश के भाव सर्द थे। तभी उस लिफ्ट में भागती हुई एक लड़की आई और सीधा एलविश के गले लग गई। एलविश के भाव कठोर हो गए। उस लड़की ने एलविश के गाल पर किस कर और बोली, बेबी I miss you. उस लड़की ने अपना फेस पीछे किया और एलविश के फेस को देखने लगी और उसके गाल को सहलाते हुए बोली, बेबी मैंने तुम्हें बहुत मिस किया और नो रिजल्ट की मैं तुमसे मिले बिना रह नहीं पाई और यहाँ भी आ गई। जायद भी हैरान हो गया, जोसेफिन साल्वेटोर ये यहाँ क्या कर रही है? एलविश ने जोसेफिन को खुद से थोड़ा दूर किया। कहर जो एलविश की तरफ देखा और फिर जोसेफिन की तरफ देखा। कहर की आंखों में घिन उतर आई और एक चुभन उसके सीने में चुभने लगी। उसकी आंखों के सामने पांच साल पहले वाले मंजर एक पल में गोंद गया और उसका दिल फिर से भर आया। कहर की आंखें लाल हो गई थी। उसका बरसों पुराना जख्म एक बार फिर हर हो गया था। फाइव साल पहले जिस लड़की के साथ उसने एलविश को इंटीमेट होते हुए देखा था ये वह लड़की नहीं थी, लेकिन आज इस आदमी की बाहों में दूसरी लड़की थी। कुत्ते की दुम कभी सीधी नहीं हो सकती और एलविश अग्निवंशी भी वैसा ही था। शायद लड़कियों के साथ खेलना इसका पेशा था। अब कहर को समझ आ रहा था कि एलविश अग्निवंशी एक प्लेबॉय है।
जब समीर ने जब देखा कि केयर कंटिन्यूअस एलविश अग्निवंशी की तरफ देख रही है तो उसे ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगा और उसने कहर को बोला कहर, जिस पर कहर अपने ख्यालों से बाहर आई और उसने समीर की तरफ देखा और बोली हम। कहर ने खुद को नॉर्मल किया। समीर कहा कौन सा फ्लेवर ऑर्डर करूँ, स्ट्रॉबेरी, बनाना, चॉकलेट, तुम्हें कौन सा फ्लेवर पसंद है, तुम्हारा फेवरेट स्ट्रॉबेरी ऑर्डर कर दूँ। जिस पर कहर ने समीर को देखा और बोली हाँ my favourite strawberry. वही एलविश का ध्यान तो जोसेफिन पर बिल्कुल नहीं था, उसके कान में कहर और समीर की बातें सुन घूम रही थी। किस फ्लावर्स की बात कर रहे हैं ये लोग, और एलविश का ध्यान तो सिर्फ एक चीज पर गया, क्या ये फ्लेवर कॉन्डम्स की बात कर रहे हैं। एलविश ने अपने होंठ भींच लिया, गुस्से से उसकी मुट्ठियां कस गई। जायद भी हैरान था और उसके दिमाग में एलविश जैसा ही ख्याल आया कि कॉन्डम फ्लेवर्स की बात कर रहे हैं ये लोग। जोसेफिन ने जब खुद को एलविश के द्वारा इग्नोर होता हुआ देखा तो बोली बेबी क्या तुम गुस्सा हो? एलविश की आंखें लाल हो गई और उसने अपने हाथों की तरफ देखा, उसकी उंगलियां कांपने लगी थी और उसके शरीर पर पसीने की बूंदें दिखने लगी थी। जायद समझ गया था कि एलविश को फिर रिएक्शन हो गया है। लिफ्ट खोलते ही एलविश जल्दी से लिफ्ट से बाहर आया और उसके पीछे पीछे जायद भी। जोसेफिन को ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगा कि एलविश ने उसे इग्नोर किया। कहर और समीर अभी भी लिफ्ट में थे और वह दोनों भी धीरे से बाहर आए। उन्हें समझ नहीं आया कि यह लोग ऐसे क्यों भागे। वही जायद ने कार का दरवाजा खोला और जल्दी से एलविश कार में बैठ गया। जोसेफिन भी कार में आने लगी, तभी जायद ने उसे रोकते हुए कहा जोसेफिन तुम दूसरी कार में आ जाओ मुझे और ब्रो मुझे काम से जाना है और तुम्हारा वहां आना सेफ नहीं है। जिस पर जोसेफिन को गुस्सा आ गया, लेकिन उसने कुछ कहा नहीं और अपना सर हिला दिया। वही कार के अंदर एलविश के हाथ कांपने लगे और उसकी आंखें रेड हो गई थी। उसके फेस पर दोबारा रैशेज आने लगे। जायद ने एलविश को जल्दी से पानी दिया। एलविश जल्दी ने कहा मेडिसिन। जायद ने एलविश चेक किया तो मेडिसिन खत्म हो चुकी थी। शिट। जायद ने धीरे से कहा ब्रो मेडिसिन खत्म हो चुकी है। एलविश गुस्से से चलाया, वह पूरा पसीने से भीग चुका था, उसके चेहरे पर रैशेज हो गए थे, उसके हाथ पैर कांपने लगे। जायद ने कार स्टार्ट कर दी और जल्दी से होटल की तरफ कर लेकर ड्राइव करने लगा। एलविश के हाथ में जो बोतल थी उसने वह अपने मुंह पर डाली और आंखें बंद कर ली। तभी उसकी आंखों के सामने कहर का फेस घूमने लगा। कहर जब शादी के मंडप के नीचे उसके साथ बैठी थी, कर दुल्हन के जोड़े में थी। एलविश ने महसूस किया किसी ने उसके फेस पर हाथ रख दिया। एलविश ने उस शख्स का हाथ पकड़ लिया और दूर झटक दिया, लेकिन उस शख्स ने दोबारा एलविश के गाल पर हाथ रखा और इस बार एलविश ने अपनी आंखें खोली और बोला तुम don't touch me कहर। कहर ने मासूम सा फेस बना लिया और बोली तुम जानते हो ना कपकेक तुम्हें मैं ही शांत कर सकती हूँ। एलविश ने लाल आंखों से कहर की तरफ बोला दफा हो जाओ। कहर ने एलविश के फेस सलाया और फिर उसका सिर अपनी गोंद में रख लिया। एलविश ने अपना फेस कहर के पेट में छुपा लिया। शांत हो जाओ, मैं हूं ना यहाँ, डोंट पैनिक. एलविश कांप रहा था, उसकी पूरी बॉडी पर रैशेज हो गए थे, उसका फेस भी रेड हो गया था। एलविश चुपचाप कहर के पेट में अपना मुंह छुपाकर और अपने दोनों हाथों को उसकी कमर पर लपेटकर वैसे ही लेटा हुआ था। कहर उसके फेस पर धीरे धीरे हाथ घुमा रही थी। एलविश धीरे धीरे शांत होने लगा। वही जायद बेक मिरर से बेक सीट पर देख रहा था और एलविश को ऐसे लेदर सीट पर लेटे देखकर उसे थोड़ी हैरानी हुई। ऐसा लगा रह जैसे किसी ने एलविश को हक कर रखा है। जायद ने कार होटल आकर रोक दी। जायद ने एलविश को आवाज दी तो एलविश की आंखें झटके से खुली और उसने इधर उधर देखा, उसके आसपास कोई नहीं था। जायद बोला, ब्रो। जायद ने एलविश को ग्लव्स दिए और कैप मास्क ताकि होटल रूम तक पहुंचने तक कोई भी एलविश को ना पहचाने। एलविश कार से बाहर आया और उसके बाद सीधा वह दोनों होटल के अंदर चले गए। वही एलविश अपने फ्लैट के कॉरिडोर में चल रहा था। वही आहान टुकुर टुकुर एलविश को देख रहा था। यह अंकल कौन है जिन्होंने खुद को इस तरह कवर कर रखा है? और आहन ने देखा कि वह अंकल उनके सामने वाले फ्लैट के अंदर चला। वही एलविश की नज़र भी आहन पर पड़ चुकी थी, लेकिन इस वक्त उसे सिर्फ अपने फ्लैट के अंदर जाना था। जायद ने आहन को देखा। आहान जायद को घूर रहा था। जायद ने मन सोचा, ये बच्चा कितना शैतान है। उन लोगों ने इस बच्चे की कारस्तानी देखी थी। यह बच्चा अपनी उम्र से कुछ ज्यादा चालाक था। जायद आहन को जाहिर तौर पर विहान समझ रहा था। वही आहान अपनी मम्मा का कॉरिडोर पर खड़ा होकर वेट कर रहा था और कॉरिडोर में इधर उधर चल रहा था, क्योंकि वह बहुत बेबर था और एक्साइटमेंट में उसे रहा नहीं जा रहा था और वह झांक झांक कर देख रहा था कि मम्मा कब आ रहे हैं। वही एलविश ने मास्क कैप निकाल कर फेंक दी और जल्दी से बाथरूम के अंदर चला गया। वही जायद ने डॉक्टर को कॉल किया। वह डॉक्टर स्पेशल एलविश का ट्रीटमेंट करता था। वही एलविश वॉश बेसिन में वॉमिट कर रहा था। उसकी हालत बिगड़ती जा रही थी और उसकी बॉडी कांप पर थी। उसने अपना सिर उठाकर सामने लगे मिरर को देखा। उसका पूरा फेस रेड हो गया था और उसे पर रेसेस काफी बुरे लग रहे थे। एलविश का हैंडसम फेस पीला पड़ गया था। एलविश ने गुस्से वहां का सारा सामान इधर उधर फेंक दिया। एलविश शावर के नीचे जाकर खड़ा हो गया और खुद की बॉडी को क्लीन करने लगा। वही कहर अपने फ्लैट पर पहुंच चुकी थी। आहन ने जब अपनी मम्मा को देखा तो दौड़ते हुए उसके पास गया और चिल्लाते हुए बोला, मम्मा। आहन को इतना खुश देखकर तो उसका दिल भर गया। आहान भागते हुए आकर कहर के पैरों से लिपट गया। ये देखकर समीर भी मुस्कुरा दिया। कहर ने आहन को उठा लिया और उसके गाल पर किस करते हुए बोली, तुम इतना वेट कर रहे थे। जिस पर आहान ने कहा, यस मम्मा, आप कितनी लेट हो, मैं कब से आपका वेट कर रहा था, मुझे तो लगा कि आप आओगे ही नहीं और हमारा प्लान फिर कैंसिल हो जाएगा, लेकिन अब तो आप आ गए हो, आहान ने चहकते हुए कहा। कहर ने जब अपने बेटे की खुशी देखी तो वह भी मुस्कुरा दी और आहान को लेकर फ्लैट के अंदर चली गई। वहीं समीर ने अपने सामने वाले फ्लैट को देखा। समीर की भौहें तन गई। कहर मुस्कुरा कर आहन को देखकर बोली, मेरा बच्चा इतू एक साइड है। आहन मुस्कुरा कर बोला, मम्मा हम कहाँ घूमने जाएंगे? कहर ने कहा, वह सरप्राइज है। कहर आहन को अंदर ले गई। कहर ने अंदर देखा तो हैरान हो गई। विहान और ईशान दोनों अपना अपना बैग लेकर खड़े थे और उसके तीनों बच्चों ने बिल्कुल एक जैसे कपड़े पहने थे और तीनों ने कैप लगा रखी थी और इस वक्त कहर भी उन तीनों में फर्क नहीं बात सकती थी, दिखने में बिल्कुल एक जैसे लग रहे थे। कहर ने जब अपने बेटे को ऐसे देखा तो उसकी हंसी छूट गई और उसने मन ही मन खुद से कहा, ये तीनों इतनी ज्यादा एक्साइटेड हो जाएंगे उसने सोचा नहीं था। फिर कहर सोचने लगी कि अगर उसने प्लान कैंसिल कर दिया होता तो उसके बच्चों का दिल टूट जाता। वही एलविश बाथरोब पहनकर सोफे पर बैठा हुआ था और उसके सामने डॉक्टर थॉमस बैठे थे। एलविश ने स्पेशल डॉक्टर थॉमस को खुद के लिए हायर कर रखा था, जिनसे मिलने के लिए कहर इतना कुछ कर रही थी। वह एलविश का पहले से ही इलाज करते थे। एलविश ने उन्हें स्पेशल हेयर कर रखा था। डॉक्टर मनोज थॉमस ने एलविश को देखा और फिर बोले, मिस्टर इग्निवंशी, इस बार आपको किसने टच किया? आपकी बॉडी को काफी हार्म हुआ है, अगर थोड़ी और देर हो जाती तो आपको हॉस्पिटल में एडमिट करना पड़ता। ये सुनकर जायद हैरान हो गया और एलविश के भाव कठोर हो गए। डॉक्टर ने आगे कहा, आपकी बीमारी बहुत यूनिक है, आपको ओसीडी के साथ साथ एक सीरियस प्रॉब्लम है कि आपको कोई लड़की छू नहीं सकती, अदरवाइज आपकी हालत खराब हो जाती है। ये डिसऑर्डर कौन सा है इसके लिए हम अभी भी एग्जामिन कर रहे हैं। प्लीज आप अपना ध्यान रखें और लड़कियों से थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन रखा करें क्योंकि यह आपके लिए सही नहीं है। डॉक्टर थॉमस ने आगे कहा, मुझे आपको सही से एग्जामिन करना होगा क्योंकि इस बार आपकी कंडीशन ज्यादा खराब हो गई थी। आपको मेरे लैब में आना हो गया और फुल बॉडी चेकअप कराना होगा, तभी हम कुछ कह सकते हैं। मैंने आप लोगों को पहले ही क्लियर कर दिया कि तीनों बच्चे ट्रिपलेट्स हैं। एलविश ने ड्राइव मनोज दास की तरफ देखा और बोला, मुझे इसका परमानेंट सॉल्यूशन कब मिलेगा? जिस पर ड्राइव मनोज दास बोले, हम कोशिश कर रहे हैं, हम आपको जो मेडिसिन देते हैं उसकी वजह से आपकी कंडीशन कुछ समय के लिए सही हो जाती है, लेकिन उसमें भी वक्त लगता है। हम आपके डिसऑर्डर का परमानेंट सॉल्यूशन ढूंढ रहे हैं मिस्टर इग्निवंशी। जिस पर एलविश ने डॉक्टर ड्राइव मनोज दास को देखा और अपनी ठंडी आवाज में बोला, कितने सालों से तुम यही कर रहे हो, लेकिन अभी तक तुम्हें इसका कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं मिला। जिस पर डॉक्टर ड्राइव मनोज दास ने कहा, आप फिक्र मत करिए मिस्टर इग्निवंशी, मैं इतने सालों से इसी काम में लगा हूं और मैं जल्दी ही आपके डिसऑर्डर का परमानेंट सॉल्यूशन ढूंढ लूंगा। आपका डिसऑर्डर तभी रिएक्ट करता है जब कोई लड़की आपको टच करती है, जब लड़कियों के स्किन आपसे कनेक्ट होती है। हो सके तो आप उनसे थोड़ा दूर रहिए। डॉक्टर मनोज दास ने एलविश को देखा और आगे बोले, अच्छा होगा कि आप अभी कोई फिजिकल रिलेशन अवॉइड करें, वरना आपको इससे काफी सफर करना पड़ेगा। अगर आप इसके साथ फिजिकल होते भी हैं तो आपको यह मेडिसिन जो हम आपको प्रोवाइड करते हैं वह पहले लेनी होगी। आफ्टर इंटरकोर्स भी आप इसे ले सकते हैं, अगर आप ऐसा नहीं करते तो इंटरकोर्स वक्त आपकी मौत हो सकती है। जिस पर एलविश की आंखें लाल हो गई और उसने गुस्से से ड्राइव मनोज दास देखा और बोला, क्या मैं तुमसे राय मांगी, क्या मैं तुम्हें कहा कि तुम मुझे एडवाइस दो? जिस पर ड्राइव मनोज दास की बोलती बंद हो गई। डॉक्टर मनोज दास को लगा कि शायद उसने कुछ गलत बोल दिया। जायद ने अपना मुंह दूसरी तरफ किया और हंस दिया। वही कहर ने अपने तीनों बच्चों को लेकर ग्राउंड फ्लोर आ गई और पार्किंग एरिया की तरफ जाने लगी। उसके तीनों बच्चे साथ में चल रहे थे। बस कहर ने विहान को अपनी गोद में उठा रखा था और समीर कार बाहर निकल रहा था। अहान और ईशान दोनों अपना बैग लेकर कहर के पीछे चल रहे थे। उन्होंने जब कार को पार्किंग एरिया से बाहर आते हुए देखा तो दौड़कर कार की तरफ जाने लगे। ईशान और आहन दोनों ऐसे भाग रहे थे जैसे रेस लगा रहे हो। कहर ने कहा, ध्यान से चोट ना लगा लो तुम दोनों, उसके बच्चे ना बहुत शैतान है, ये तो एक उसकी गोद में था, वरना ये भी उनके पीछे पीछे ऐसे ही भागता। विहान भी अपने भाइयों को देख रहा था। उसने अपने भाइयों को घूरते हुए सोचा कहीं ये दोनों वहां जाने से पहले प्लान कैंसिल ना करवा दे मम्मा को गुस्सा दिलाकर। आहान और ईशान कार के अंदर चढ़ गए और लेदर सीट पर बैठ गए। उसके बाद दोनों ने टुकुर टुकुर एक दूसरे को घूरा और ऑपोजिट डायरेक्शन में दोनों ने मुंह फेर लिया हो। दोनों के फेस पर दुनिया भर का घमंड दिख रहा था। वही कहर धीरे धीरे विहान को लेकर आ रही थी। विहान ने अपनी मम्मा को देखा और बोला, लव you mama. कहर ने विहान के गाल पर किस करते हुए बोली, मामा लव्स you. वही एलविश अपनी जगह से खड़ा हुआ अपनी ग्लास विंडो के सामने आकर खड़ा हो गया और बाहर का नजारा देखने लगा। तभी उसकी नजर एक शख्स पर गई। कहर को देखकर एलविश की आंखें एक बार फिर सर्द हो गए। समीर भी कार के पास ही खड़ा था और कहर और विहान का वेट कर रहा था। कहर की गोद में विहान था। ये तीनों कहाँ जा रहे हैं? एलविश ने गुस्से से अपना फोन निकाला और मैनेजर को डायल कर दिया। एलविश गुस्से से कहर को देख रहा था। तभी कार से आहन ने अपना सिर निकाला और बोला, मम्मा जल्दी आओ ना, हम लेट हो जाएंगे। कहर आहान को देखकर मुस्कुराए। वही एलविश ने जब कार से एक छोटा सा सिर बाहर निकलते देखा और हैरान हो गया। फिर उसने कहर की गोद में मौजूद विहान को देखा। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। उसने अपना सर झटका। आखिर माजरा क्या है? उसे एक ही बच्चा दो जगह दिख रहा है। कपड़े भी सेम थे और फेस भी सेम था, कैप भी सेम लगा रखी थी। क्या वह कुछ ज्यादा बीमार था इसलिए उसे एक ही बच्चा दो जगह पर दिख रहा था। मैनेजर बॉस मैनेजर बोला। मैनेजर बार बार बोल रहा था लेकिन एल्विश का ध्यान तो बाहर था। तभी जायद ने एल्विश को आवाज देते हुए बोला, ब्रो। एल्विश ने अपना सिर घुमाकर जायद की तरफ देखा। जायद बोला, ब्रो आपका फोन लाइन पर है। तभी एल्विश ने अपने फोन की तरफ देखा और फिर बाहर देखा तो कहर कार बैठ चुकी थी और कार वहां से निकाल गई थी। एल्विश की पकड़ अपने फोन पर कस गई। एल्विश ने गुस्से से कहा, मैंने तुम्हें कहा था कहर रघुवंशी इस होटल को छोड़कर नहीं जानी चाहिए। मैनेजर ने जब एल्विश की इतनी डरावनी आवाज सुनी तो उसने धीमी आवाज में कहा, बॉस मिस रघुवंशी होटल छोड़कर नहीं गई। एल्विश गुस्से से चिल्लाया, तुम मुझे बेवकूफ समझते हो, अभी मैं अपनी आंखों के सामने उसे अपनी फैमिली के साथ जाते हुए देख रहा हूँ। तभी मैनेजर ने डरते हुए बोला, बॉस मिस रघुवंशी अपनी फैमिली के साथ घूमने गई है, वह लोग होटल छोड़कर नहीं गए हैं। ये सुनकर एल्विश के भाव कठोर हो गए और उसने फोन गुस्से से कट कर दिया। एल्विश ने गुस्से से अपना फोन वॉल पर दे मारा और चिल्लाया, कहर तुम मेरी जिंदगी बर्बाद करके अपनी जिंदगी एंजॉय कर रही हो, मैं तुम्हारी जिंदगी का वह पॉइजन हो जो तुम्हें धीरे धीरे खत्म कर देगा। कहर ने विहान को देखा और बोली, विहान तुम ग्लव्स पहन लो। जिस पर विहान अपनी मम्मा को टुकुर टुकुर देखते हुए बोला, लेकिन क्यों मम्मा? इस पर कहर सोच में पड़ गई कि वह विहान को क्या बोले। जिस पर कहर विहान को देखते हुए बोली, क्योंकि वहां पर बहुत से लोग होंगे और अगर उन्होंने तुम्हें टच किया तो जो तुम्हें प्रॉब्लम होगी। जिस पर विहान बुदबुदाते हुए बोला, ओके मम्मा। जिस पर कहर की भौहें तन गई, कुछ तो गड़बड़ है, इतनी आसानी से कैसे मान गया उसका बेटा। कहर विहान को घूर रही थी जो मासूम सा चेहरा बनाकर टुकुर टुकुर उसे ही देख रहा था, क्योंकि विवान सबसे ज्यादा शैतान था और उसे कन्विंस करने में कहर को बहुत पापड़ बेलने पड़ते थे। वही ईशान और अहान की भौहें तन गई, उनका ये दुष्ट भाई इतनी आसानी से कैसे मान गया, जरूर इसके दिमाग में कुछ खुरापताती चल रही है। समीर ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ था, उसके फेस पर स्माइल थी, वह बहुत खुश नसीब था जो इतनी छोटी सी फैमिली का हिस्सा था। वह समीर के बगल वाला सीट पर ईशान बैठा था। उसने कहा, डैडा हम कब पहुंचेंगे? समीर ने मुस्कुराते हुए कहा, बस कुछ ही वक्त में पहुंचे जाएगा। जिस पर ईशान बोला, ओके डैडा। कहर अपने तीनों बच्चों को देखते हुए बोली, वहां पर कोई शैतानी नहीं करनी है, अगर तुम तीनों ने शैतानी की तो मैं तीनों को वापस लेकर आ जाऊंगी। अपने मम्मा की बात सुनकर ईशान, आहान, विहान तीनों एक दूसरे को देखने लगे। उन तीनों ने अपना सिर नीचे कर लिया। उसके बाद तीनों के फेस पर लिटिल डेविल स्माइल आ गई।
थोड़ी ही देर में अंबेडकर पार्क पहुंच गए। ईशान और अहान दोनों उछलकर कार से बाहर निकले और समीर भी कार से बाहर निकाला और बोला, बी केयरफुल। तभी कहर विहान को संभालते हुए कार से बाहर निकली। ईशान अपने नन्हे नन्हे पैरों से भागते हुए इधर उधर देखने लगा और चिल्लाकर बोला, वाह मम्मा, हम कहाँ पर हैं? अहान भी जोर से चिल्लाकर बोला, मम्मा ये कितना ब्यूटीफुल है एलिफेंट्स। अहान खुशी से उछल पड़ा और वह चलते हुए बोला, मम्मा ये कितना अच्छा है। आहन इतना प्यारा लग रहा था कि कहर अपने बच्चों को इतना खुश देखकर बहुत ज्यादा खुश थी। ईशान ने बड़े बड़े एलिफेंट के स्टैचू को देखते पूछा, मम्मा ये कौन सी प्लेस है? ईशान, अहान और विहान वहां पर और भी फैमिलीज को देख रहे थे जिनके साथ छोटे छोटे बच्चे भी थे और वह लोग भी यहाँ पर घूमने आए थे उनकी तरह। कर जानती थी कि अब उसके बच्चों के सवाल शुरू हो जाएंगे। करने अपने बच्चों को देखते हुए अंबेडकर पार्क है, ये लखनऊ का सबसे फेमस पार्क है लखनऊ। जिस पर आगे आह्वान बोली, अंबेडकर पार्क है मैं 62 हाथियों की मूर्तियां हैं। Don Bean R Ambedkar park Gomti Nagar इलाके में 107 एकड़ में फैला है। यहाँ पर रोजाना सैकड़ों लोग घूमने आते हैं। कहर ने हामी भरते हुए कहा, लेकिन फिर वह हैरान हो गई। उसने पीछे मुड़कर अपने छोटे अहान को देखा जो ये सब बोल रहा था। कहर ने आंखें छोटी करके कहा, तुम्हें कैसे पता? कहर ने देखा कि उसके बेटा अपने आईपैड में देखकर ये सब बोल रहा था। वही विहान और ईशान आहन को घूरते हुए सोचने लगे, ये यहाँ पर भी शुरू हो गया। कहर सोचने लगी, यह यहाँ पर भी शुरू हो गया। कहर के तीनों बेटों की आदत थी, वह हर चीज की नॉलेज रखना पसंद करते थे और यहाँ पर भी उन्होंने अंबेडकर पार्क है के बारे में सर्च करना शुरू भी कर दिया। वही विहान अपने हाथ में पकड़े मिनी कैमरा अपने से 100 गुना बड़े हाथियों को देखने लगा और उनकी फोटोज खींचने लगा। कहर अपने बच्चों के साथ अंदर की तरफ चल दी। वही ईशान और अहान दोनों भाग भाग कर उस पूरे प्लेस को देख रहे थे और दूर जाकर चिल्लाकर अपनी मम्मा को बुला रहे थे। वही समीर भी आ गया था और वह सभी काफी एंजॉय कर रहे थे। वहां मुझे लोग भी एक जैसे तीन बच्चों को देखकर उन्हें देखते ही जा रहे थे और वह इतने प्यारी लग रहे थे कि कोई उनसे नजर भी नहीं हटा पा रहा था। तीनों में डिफरेंस पता करना बहुत मुश्किल था और उस पूरे समय में कहर ने विहान को अपनी गोद में ही रखा हुआ था। उसने विहान को नीचे नहीं उतारा था। विहान ने जब अपने भाइयों को इतना मजे करते हुए देखा तो अपनी मम्मा की तरफ देखते हुए बोला, मम्मा मुझे भी उतार दो ना, मुझे भी मस्ती करनी है। वहां पर थोड़ी भीड़ होने लगी थी। कहर ने विहान को देखा और बोली, तुम्हारे छोटे छोटे पैरों में दर्द होने लगेगा। जिस पर विहान मुंह फूलते हुए बोला, मुझे पता है आप हमेशा ही ऐसे करती हैं, जहां पर भी घूमने मुझे लेकर जाती है उन दोनों को तो कुछ भी नहीं कहती और मुझे तो गोद से ही नहीं उतारी। विहान गुस्सा हो गया और उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू आ गए। उसकी मम्मा हमेशा ही ऐसा करती थी, उसे कभी मस्ती करने नहीं देती। जिस पर कहर ने विहान की जिद पर हार मानकर विहान को नीचे उतार दिया और बोली, ध्यान से तुम किसी के कनेक्ट में मत जाना और अपने हाथों से ग्लव्स मत निकालना। जिस पर विहान मुस्कुराते हुए बोला, यस मैमा और फिर विहान भी अपने भाइयों के पीछे पीछे भाग गया। ये देखकर कहर मुस्कुरा दी, लेकिन उसे विहान की फिक्र हो रही थी। कहर ने आहान की तरफ देखा और बोली, ज्यादा मत भागो वरना तुम्हें प्रॉब्लम हो आहान। मम्मा ईशान आहन विहान अपनी मम्मा की तरफ देखा और उन्हें फ्लाइंग किस दे दी और तीनों ने कहर को देखकर आई विंक कर दी। कहर अपने तीनों बेटों को कमर पर हाथ रख घूरने लगी, यह तीनों अभी से अपनी मम्मा पर ही लाइन मार रहे हैं। कहर अपने बच्चों को खुद और मस्ती करते हुए देखा बहुत खुश थी। वही समीर कहर और बच्चों को देखकर खुश था। वह इतना खुश नसीब था कि वह छोटी सी फैमिली का इतना बड़ा हिस्सा बन गया था। कहर ने विहान को देखा और बोली, विहान ध्यान से मम्मा पास आओ। विहान ने घूमकर बोला, मम्मा से चीज। विहान अपने मिनी कैमरा से कहर की फोटो क्लिक कर रहा था। आहान बोला, डैडा मुझे इसी छोटू हाथी पर बैठना है। समीर ने आहान को उठाकर मिनी स्टैचू एलिफेंट पर बैठा दिया और विहान तरह तरह की उसकी फोटोज खींचने लगा। ईशान ने कहर को देखते हुए पूछा, मम्मा। जिस पर कहर ने ईशान को देखा और बोली, हम ईशान। मम्मा भूख लगी है। जिस पर कहर बोली, तुम यहीं रुको, मैं भी कुछ लेकर आती हूँ। कहर ने समीर को देखा जो विहान और आहन के साथ बिजी था, इसलिए कहर ने उसे डिस्टर्ब नहीं किया। कहर वहां से चली गई। वही अहान और विहान दोनों बारी बारी से एलिफेंट पर चलकर फोटोज के कर रहे थे। वह तीनों बच्चे लोगों का अटेंशन खींच रहे थे क्योंकि वह दिखने में बिल्कुल एक जैसे थे और उन्होंने कपड़े भी सेम पहन रखे थे, कैप को राइट डायरेक्शन में टर्न किया हुआ था। तभी आहान बोला, डैडा हम तीनों डांस करते हैं, आप हमारा वीडियो बनाओ ना प्लीज डैडा। समीर बोला, ओके। वह तीनों अभी अंदर वाले हिस्से पर नहीं गए थे बल्कि बाहर ही थे, इसलिए यहाँ पर कोई रोक टोक नहीं थी। तभी तीनों भाई एक साथ आकर खड़े हो गए और राइम पर डांस करने लगे। एक मोटा हाथी झूम के चला, मकड़ी के जाल में जाके वो फंसा। जाल को देखा देख वो डरा। दूसरे हाथी को इशारे से बुलाया, इधर आ इधर आ इधर आ। तीनों एक साथ अपना बम हिलाने लगे। तीनों को इतना अच्छा डांस करते हुए देखकर समीर भी मुस्कुराने लगा। वहां पर आ रहे जा रहे लोग भी इकट्ठा होने लगे और उन तीनों को ही देखने लगे और क्लैपिंग करने लगे और उन तीनों के साथ ही राइम्स गुनगुनाने लगे। क्लैपिंग करके ताल से ताल मिला रहे थे। एक मोटा हाथी झूम के चला, मकड़ी के जाल में जाके वो फंसा और वहां पर कुछ लोग उन तीनों को देखकर वोटिंग करने लगे। क्लैपिंग करते हुए राइम्स गुनगुनाकर उनकी ताल में ताल मिला रहे थे। वही कहर स्नैक्स लेकर आ रही थी। कहर ने जब इतनी सारी भीड़ देखी तो वह घबरा गई और वह जल्दी से उसने जो अपने पकड़ रखा था उसे फेंक कर भाग कर अपने बच्चों के पास आने लगी और उसने भीड़ को चीरते हुए देखा तो अपनी जगह पर खड़ी रह गई। उसके तीनों बेटे मटक मटक कर डांस कर रहे थे। कहर का मुंह खुल गया। बाकी सभी क्लैपिंग करते हुए उनके साथ राइम्स गुनगुनाते हुए झूम रहे थे। ये देखकर कहर की आंखें छोटी हो गई, खुद भी नाच रहे हैं, उन लोगों को भी नचा रहे हैं, उसके बच्चे भी ना। समीर को अपने बेटों का वीडियो बनाते हुए देखकर कहर की छोटी हो गई और समीर भी इन तीनों में शामिल हो गया। ये तीनों तो है शैतान। कहर का मन कर रहा था कि अपने तीनों बच्चों का बम लाल कर दें। कहर अपने बेटों को घूरने लगी और अपनी मम्मा की तीखी नजरों से अनजान ईशान आहन विहान खुद में मस्त थे। तभी कहर ने देखा कि कुछ लेडीज उसके बच्चों के पास आ गई और अहान विहान ईशान को उठा लिया और उनके गाल पर किस करते हुए उनकी तारीफ करने लगी और चॉकलेट देने लगी। ये देखकर कहर घबरा गई और वह जल्दी से उनके पास आई और बोली, प्लीज आप मेरे बच्चों को नीचे उतार दीजिए। जिस पर उन लेडीज ने कहर के बच्चों की तारीफ की। कहर ने thank you कहा, लेकिन कहर के चेहरे पर घबराहट साफ दिख रही थी। उसने अपने तीनों बेटों की तरफ देखा। धीरे धीरे भीड़ कम होने लगी। कहर ने अपने तीनों बेटों को अपने पास बुलाया और उन्हें हग करते हुए बोली, तुम तीनों को क्या जरूरत थी यह सब करने की। तभी अहान और विहान की आंखें लाल होने लगी और वह दोनों कांपने लगे। उन दोनों के फेस पर रेड रैशेज आने लगे और उनकी बॉडी रेड होने लगी। अहान और विहान का रेड फेस देखकर कहर अंदर से डर गई और उसकी आंखों में आंसू आ गए। अहान बोला, मम्मा सांस नहीं आ रही। अहान उल्टियां करने लगा था, उसके नन्हे नन्हे हाथ कांपने लगे थे। कहर ने आहान को अपने सीने से लगा लिया और बोली, कुछ नहीं हुआ, रिलैक्स मम्मा है ना। अहान रोने लगा, मम्मा मुझे सांस नहीं आ रही। वही विहान भी रोने लगा, मम्मा कहते हुए विवान फूट फूट कर रोने लगा। विहान उल्टियां कर रहा था, उसके नन्हे नन्हे हाथ और उंगलियां कांप रही थी। मम्मा मेन को सांस नहीं आ रही, मम्मा दर्द दूर है। कहर ने विहान को भी अपने सीने से लगा लिया और बोली, कुछ होगा मम्मा है ना। अहान और विहान उल्टियां कर रहे थे और थर-थर कांप रहे थे। इस वक्त उनकी पूरी बॉडी पर रैशेज हो गए थे। कहर ने दोनों को अपने सीने से लगा रखा था। कहर के कपड़े खराब हो गए थे, लेकिन इस वक्त सिर्फ उसे आहान और विहान की पड़ी थी। ईशान अपने भाइयों को ऐसे देखकर रोने लगा। समीर जो टिकट लेने गया था वह जल्दी से भागकर उनके पास और जब आहान और विहान की हालत देखी तो दंग रह गया। कहर ने समीर की तरफ देखा और रोते हुए बोली, समीर जल्दी हॉस्पिटल चलो। कुछ ही देर में वह लोग अस्पताल पहुंच गए। कहर अहान और विहान का चेकअप कर रहे थे, लेकिन उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि इन दोनों को कौन सा इन्फेक्शन हुआ है। कहर अपने दोनों को सीने से लगाए बैठी थी। अगर कहर ने आहान विहान को खुद से दूर किया तो उन दोनों के हालात और खराब हो जाएगी। आहान और विहान को फीवर हो गया था, दोनों थरथर कांप रहे थे। मम्मा मम्मा आहान और विहान रोते हुए धीरे धीरे बिंगबंगा रहे थे। कहर की आंखों में आंसू थे, वह कुछ नहीं कर पा रही थी। तभी उस हॉस्पिटल के जाने माने डॉक्टर विकास दास आए, क्योंकि समीर ने उन्हें स्पेशल बुलवाया था।
डॉक्टर विकास दास ने विहान और आहान को देखा और हैरान हो गए और फिर कहर की तरफ देखते हुए बोले, दोनों बच्चों की कंडीशन काफी सीरियस है। जिस पर कहर ने रोते हुए कहा, डॉक्टर प्लीज आप कुछ भी करिए, मेरे बच्चों को पहले जैसा कर दे। समीर की आंखें नम थी, वह भी इसमें कुछ नहीं कर पा रहा था। उसकी गोद में मौजूद ईशान भी रो रहा था। डॉक्टर विकास दास विहान और ईशान को देखते समझ गए थे कि सिर्फ ओसीडी प्रॉब्लम नहीं है बल्कि डिसऑर्डर है। जिस पर डॉक्टर विकास दास ने कहर को देखा और बोले, पहले ऐसी कंडीशन हुई आपके बच्चों के साथ? जिस पर कहर बोली, हाँ पहले भी ऐसा कई बार हो चुका है। जिस पर डॉक्टर विकास दास ने पूछा, आपके बच्चों को ये प्रॉब्लम कब से है? जिस पर कहर बोली, बर्थ से। डॉक्टर विकास दास ने कहा, आपने अभी तक अपने बच्चों का ट्रीटमेंट कहाँ से कर गया? जिस पर कहर बोली, डॉक्टर डॉक्टर वीरेंद्र दास से। जिस पर डॉक्टर विकास दास हैरान हो गए और उन्होंने कहर को देखते हुए कहा, आप अभी तक कौन सी मेडिसिन यूज करती थी? जिस पर कहर ने धीमी आवाज में कहा, डॉक्टर वीरेंद्र दास मेरे बच्चों का ट्रीटमेंट कर रहे थे, लेकिन हाल ही में उनकी डेथ हो गई। उन्होंने मुझे एक डॉक्टर का नाम बताया जो मेरे बच्चों का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। मैं अभी तक अपने बच्चों को डॉक्टर वीरेंद्र दास की दी हुई मेडिसिन ही देती थी जब भी उन्हें ऐसी प्रॉब्लम होती और मेरे बच्चों को सेवन एट घंटे बाद फर्क पड़ता था, लेकिन अब वह मेडिसिन नहीं है और ना ही डॉक्टर वीरेंद्र दास है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। कहते कहते कहर का गला रूद गया। जिस पर डॉक्टर विकास दास ने कर को देखा और बोले, आप फिक्र मत करिए, मैं जल्दी ही कुछ करता हूं। डॉक्टर विकास दास समझ गए थे कि कौन सा डिसऑर्डर है। डॉक्टर विकास दास वहां से चले गए। डॉक्टर विकास दास ने किसी को कॉल किया और बोले, आप यहाँ जल्दी आओ, अर्जेंट है। कहर ने विहान और आहान का फेस देखा और डर गई। उन दोनों का फेस खून जैसा रेड हो गया था। कहर विहान और आहान का फेस सहलाते हुए बोली, विहान आहान। विहान आहान कुछ नहीं बोल रहे थे। कहर और ज्यादा घबरा गए। कहर रूंधे गले से बोली, विहान आहन लव you बच्चा। जिस पर विहान और आहन ने धीरे से अपनी आंखें खोली और धीमी आवाज में बोले, मम्मा दर्द हो रहा है, सिर दुख रहा है, मम्मा ठंड लग रही है। गॉड प्लीज ऐसा क्यों कर रहे हो मेरे बच्चों के साथ? आपको जो दर्द तकलीफ देनी है मुझे दे दो प्लीज, मेरे छोटे छोटे बच्चों के साथ ऐसा मत करिए। कहर ने अपने दोनों बेटों के नन्हे नन्हे हाथों को पकड़ा और चूमते हुए बोली, हम बस अभी ठीक हो जाएगा, तुम दोनों तो स्ट्रांग हो ना, मम्मा के स्ट्रांग एंड ब्रेव बच्चे। वही उस रूम में मौजूद नर्सेज भी यह सब देख रही थी। उन्होंने पहले ऐसा रेयर केस देखा था और वह भी इमोशनल हो गई थी उनकी। वह देख सकती थी कि माँ बेटे का बॉन्ड कैसा था। स्टार्टिंग में कहर ने उन्हें अपने बेटों को छूने भी नहीं दिया था। नर्स को लगा था कि कैसी माँ है ये जिसे अपने बच्चों के दर्द से ज्यादा साफ सफाई की पड़ी है, लेकिन अब उन्हें समझ आ रहा था कि वह ऐसा क्यों कर रही थी। डॉक्टर विकास दास ने भी उन्हें बच्चों के आसपास भटकने से मना कर दिया था। कहर विहान और आहन को देखते हुए बोली, विहान आहान। बिहान आहान का फीवर बढ़ता जा रहा था। लही एलविश के फेस पर गुस्सा था। एलविश के फेस पर अभी भी रेसेस थे। एलविश गहरी सोच में लग रहा था। तभी एलविश का फोन रिंग करने लगा। यह एलविश का नया फोन था जो अभी कुछ घंटे पहले ही उसने लिया था। एलविश ने अपना फोन पिक किया। दूसरी तरफ से फोन में कुछ ऐसा क्या होगा जिससे एलविश की आंखें बड़ी बड़ी हो गई और जल्दी से जायद से बोला, कार निकालो। जिस पर जायद बोला, किस लिए और कॉल किसका था ब्रो? जिस पर एलविश बाहर की तरफ जाते हुए बोला, हॉस्पिटल। सो अभी कहानी जारी रहेगी।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।